अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप सब? हाँ जी जी, मैं अपनी प्राडो और लेमोजीन पे जा रही हूँ। <laughs> आज हमने जाना अपनी एक फ़्रेंड की तरफ, गिलानी हाउस। तो उनका जो गिफ्ट था वो ऑलरेडी पहले मैं ले चुकी थी, तो मैंने कहा चलें बच्चों के लिए आ, मतलब जूते कपड़े तो एक साइज़ होता है, वो तो चलो बंदा नहीं ले सकता। मैंने कहा चले बच्चे हैं, खाने पीने की चीज़ें शौक़ से बच्चे खाते हैं और हर घर में भी आप जाएँ तो बच्चों को यही होता है कि हमारे लिए क्या आया है, भले वो ना भी कहें, पर वैसे भी है कि जब भी आप किसी घर में जाएं तो सबसे पहले जो चीज़ आप लेके जाएं, छोटे बच्चों के लिए ज़रूर कुछ ना कुछ लेके जाएं, क्योंकि ये बच्चे हैं, ये खुश होते हैं। तो मेरे माइंड में था कि कुछ बच्चों के खाने पीने की मैं चीज़ें ले लूँ जो आजकल बच्चे खाते हैं, उनको पसंद हैं। तो यहाँ जी मैंने अपनी जो फ्रेंड के लिए सूट रखा हुआ था उसके लिए मैंने ये एक बैग लिया और मैंने कहा जो बच्चों की चीज़ें हैं जो कि उन्होंने शॉपर में डाल दी थी, तो मैंने कहा इसको जी आप ट्रांसफ़र कर दें इस बैग के अंदर को, चलो बच्चों को भी लगे कि कुछ गिफ्ट हमारे लिए भी आया है। और मैं कहती हूँ बच्चे को आप एक टॉफ़ी दे दें या एक आप उसको ये कोई पापड़ चापड़ का पैकेट दे दें तो बच्चे जी इसी में खुश हो जाते हैं। तो माशाअल्लाह जी उनके दो बेटे हैं, बहुत ही खूबसूरत बेटे हैं, अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी करे, अल्लाह ताला उनको नेक बनाए। और जिस सबसे जो बड़ी बात होती है माँ बाप का फर्मा बरदार बनाए और आपस में जो प्यार है वो बच्चों का रहे, तो वो जी बहुत बड़ी एक मैं कहती हूँ ब्लेसिंग भी होती है। और ये देखें जी जो चीज़ें थी जो मैंने बच्चों के लिए ली थी, बस मेरा ये व्लॉग लेट हो गया, ज़रा बिज़ी रही कुछ। और यहाँ पे जी हम आपको अपनी तैयारी दिखाएंगे। देखें ये हम हैं, ये हम हैं और हम जा रहे हैं, ठीक है। तो बाल जी थोड़े से स्ट्रेट हमने किए हैं। तो ठीक है जी, मुझे मेरी दोस्त लैला ड्रॉप करेगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह फिर आके आपसे मुलाकात होगी और जो व्लॉग बनेगा वो आपके साथ शेयर भी होगा, ठीक है। यहाँ पे जी बस हम जा रहे हैं, लैला पहुंचने वाली है। उसने कहा जी घर से निकलना है, तो ये हम घर से निकल आए हैं, तो इंशाल्लाह जी वहाँ जाके आपसे मिलते हैं। तो ये जी हमारी बहुत अच्छी दोस्त हैं Rida, उन्होंने आज हमारे लिए चाय अरेंज की हुई है, तो हम वहाँ पे जा रहे हैं, ठीक है। तो जाके जी उनसे भी आपको मिलवाते हैं, यकीनन आपको खुशी होगी हमारी इस दोस्त से भी मिलके। तो ये जी लैला जी की गाड़ी ग्रैंडी <laughs> मैं इसकी ग्रैंडी का मजाक बनाया हुआ। अस्सलाम वालेकुम। तो ये जी एस लैला बुखारी साहबा विद मास्क,
बच्चा पार्टी और विद ड्यूटीज़
हाँ विद बच्चा पार्टी। बड़ा प्यारा सूट फेवरेट कलर पलवशा का भी है।
तेरा ना तुमने मुझे कहा ना कौन सा कलर मैं जो
हाँ ये बहुत प्यारा कलर हाय अल्लाह।
जो तुमने पहना हुआ होता है। अच्छा अभी मेरे साथ डे मार्ट पे दो मिनट चली मैंने तो पैसे ले लूँ
ਹੁਣ ਐਡੀਆਂ ਤਿਆਰ ਸ਼ਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਡੇ ਮਾਰ ਜਾਵਣਾ तो शह ਲਈ कोई नहीं।
एक मिनट बस कोई कुछ मैं बच्चों को ड्रॉप करती हूँ इस टाइम।
ये देखें जी एड़ी वाला जूता हमने गाड़ी में रखा है। स्लीपर पहने जल्दी से ताकि हम ना कुछ ले सकें। लैला ने कुछ नहीं लिया था तो वो लेने आई है।
सना जी मेरे लिए
हाँ बनाए बनाए बंद करें इसको।
आप बंद करें करें
बंद कर दें भाई।
आज मैंने उसको कॉल
तो लैला जी बस जल्दी जल्दी निकली क्योंकि उसने बच्चों को अकेडमी भी छोड़ना होता है ताकि बच्चे लेट ना हो जाएं। और जी ये माओ की जो ड्यूटी होती है भी बड़ी सख्त होती है। कई माएँ स्कूल से ले रही होती हैं, स्कूल से वापस वो कहते हैं स्कूल छोड़ रही होती हैं और फिर अकेडमीज़ की भी ड्यूटी और फिर साथ साथ घर के काम भी। तो जी बस लैला भी ऐसे ही हबड़ दबड़ में निकलती है क्योंकि बच्चे लेट ना हो जाएं। तो बस जी बच्चों को उसने छोड़ा, उसके बाद वो मेरी तरफ आई, फिर उसने कोई चीज़ भी नहीं ली थी, फिर हमने जी वो पेस्ट्रीज़ पैक करवाई। और ये देखें जी शाही किला हमारे शहर का। <laughs> हमारे शहर में भी एक शाही किला मौजूद है, हैं ਜਿੱਥੇ पूरे पाकिस्तान की अट लगी है। तो बस जी अब हम जा रहे थे अपनी फ्रेंड की तरफ, तो बस घर उसका पास ही था, तो बस जी जल्दी जल्दी हम वहाँ पे पहुँच जाएंगे आपकी आंखों के सामने। और ये जो हम उनके जो गेट था घर का उसके अंदर जी हम इंटर हो चुके थे। यहाँ जी उसका अपना घर था, उसकी सास का घर था, या देवरानी जेठानी सबके जी अलग अलग पोर्शन थे, सबके अपने अलग अलग गेट थे। और एंड पे आगे जी हमारी जो प्यारी सी दोस्त हैं Rida गिलानी, उनका जो पोर्शन था वो था। तो यहाँ जी हमने बस अब उतरना था क्योंकि झूटे हमारे ਮੁੱਕ गए थे। <laughs> घर ज़रा पास ही था, झूटे बहुत थोड़े ਲੱਭੇ ਨੇ। तो इधर जी बस हम अंदर जा रहे हैं, तो आगे जाके आप देखेंगे। कोशिश करूँगी कि जो बिल्कुल जो ओरिजिनल वॉइस है वही आप लोग सुनें और उसी को आप लोग इंजॉय करें। ये बच्चे लॉन में झूले ले रहे हैं। हाय गाइस,
मैं welcome के लिए खड़ी हूँ। ओ सॉरी महबूब, सुना तुम्हारी मेरे जैसे तो तबीयत खराब थी। हेलो गाइस,
हेलो,
क्या हाल है?
हेलो
हेलो,
welcome.
हाँ welcome.
Hello,
ठीक आज आप सुनाएं।
ले क्या, चलो वापस ले जाऊंगी जाके।
इसकी क्या जरूरत थी? मैं बना लूं, मैं बना लूं।
हाँ। हेलो,
तुम चोर हो गए यार ये।
तेरे सामने भाई
ये देखें जी फातिमा। हेलो फातिमा, मिलना नहीं है?
फातिमा हेलो बोलो।
नानू से नहीं मिलना?
साथ खा लिया।
हेलो सलाम करो।
ਇਹ ਤੇਰੇ ਬਾਲ ਹਾਲੇ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਹਿਣ, दिमाग खराब है।
ਸਿਆਲਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ
नवाब है तो दिमाग ख़राब हुई बदन है। इनसे मिलिए जी, ये हैं Rida गिलानी जिनके घर हम आए हैं और इन्होंने बहुत ही प्यारा सूट वियर किया हुआ था। मैंने कहा ज़रा थोड़ा सा झूम के, ज़रा सा घूम के अपना सूट दिखाएं और शॉल भी अपने दिखाएं जो कि बहुत हसीन थी। और ये इन्होंने मरियम हुसैन का जी सूट वेयर किया हुआ था। तो आए इनका जी जो छोटा सा एक महल है जो इन्होंने बहुत ही प्यार से उसको सजाया हुआ है, उसका आपको थोड़ा सा एक मैं विज़िट करवाती हूँ। और Rida के बारे में भी कुछ बातें मैं आपको बताती हूँ जो कि दोस्ती के बाद हमें पता चली। Rida को जी घर सजाने का बहुत शौक़ है, Rida को ख़ुद भी सजने संवरने का बहुत शौक़ है। Rida को मेकअप का, ज्वेलरी का, शूज़ का, घर की डेकोरेशन की चीज़ों का और घर को सजाने का जी क्रेज़ है। तो जब हमारी उससे बात हुई तो उसने कहा ये एकदम से सारा कुछ नहीं मेरे पास आया ना, सब कुछ एकदम से मैंने लिया, आठ साल लगे हैं मुझे इस घर को सजाने में, जो कि वाकई एक छोटा सा महल है। तो Rida के घर को मैंने एक छोटे से महल का जी नाम दिया, तो वाकई वो ऐसा ही था। और ये जो वो डाइनिंग टेबल है जहाँ पे अभी थोड़ी देर बाद <laughs> जंग छिड़ जानी है जी खाने पीने की। तो साथ साथ मैं आपको चीज़ों के बारे में बताती चलूँ कि यहाँ के जी घर का जो एक एक कोना था उसको बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया था कि मैं कहती हूँ कि आपकी नज़र रुक जाए और आपकी सोच हो कि वाकई आप वाह वाह कर उठें कि वाकई जी घर बहुत खूबसूरत है। तो Rida से मैंने इजाज़त ली कि मैं इस पोर्शन में जा सकती हूँ। उसने कहा जी बिल्कुल ज़रूर आप विज़िट कर सकती हैं, आपका अपना ही घर है। तो ये देखें जी ये कितनी खूबसूरत चीज़ ही चीज़ थी। तो इसकी तरफ मैं खिंचती चली गई और ये बहुत ही प्यारा एक वो वॉल के साथ आप कह लें कि हैंग करने के लिए जिसको डेकोरेशन कह लें, ये वो था। और बिल्कुल इसके ऊपर जी ये एक क्लॉक लगा हुआ था जो कि बहुत खूबसूरत था किचन के साथ। तो यहाँ भी देखें जी बहुत ही खूबसूरत चीज़ें, ये नहीं कि तूम तड़ांग, मैं कहती हूँ डिसेंट सी चीज़ें थी। आए आपको एक और चीज़ दिखाऊँ, ये है बड़े आराम से कैप्चर करने वाली, शोर शराबा ना।
ये इसका चांदी कॉर्नर है।
अच्छा ये जी चांदी कॉर्नर है, इस, इसकी लाइट नहीं है इधर?
लाइट नहीं जलती इसकी? नहीं।
अच्छा चलो कोई गा चांदी काली हुई है। <laughs> हो गया हो गया। और ये जी चांदी कॉर्नर है, यहाँ पे ये देखिए चांदी की जी चीज़ें पड़ी हुई, सारी चांदी की हैं।
हम्म
हाँ देखें जी सारी, इसमें वैसे शीशा लगवा ले बड़ा अच्छा लगेगा। ये मेरे लिए अच्छा उल्टा किया हुआ शायद, हाँ ये देखिए शायद नमाज पढ़ते हैं तो इसलिए तो उन्होंने उल्टा किया हुआ है।
ये गेस्ट रूम है।
हाँ और इधर आ जाए तो ये गेस्ट रूम है।
हाँ ये गेस्ट रूम है।
ये जी गेस्ट रूम देखें जी कितना खूबसूरत है। जब ज़रा कभी नाराज़ हो के तो ज़रा यहाँ पे स्टे करती है।
दफा दूर मैं क्यों नाराज यहाँ से बाहर का व्यू बहुत अच्छा आता है जी।
हाँ मजाक करेंगे, मजाक करेंगे। <laughs> तो उन्होंने चेचा गेस्ट रूम तो सुनता ही। यहाँ से जी बाहर का व्यू देखें और ये देखें जी सारी चीज़ें बहुत ही खूबसूरत।
आ गई है राजू।
बहुत ही प्यारा घर है माशाल्लाह जी, बहुत प्यारा घर है। वो सारे कमरे नहीं ਵਿਖਾਣੇ ना। <laughs> कहता ये भी कमरा, मैं कहा सारे कमरे नहीं ਵਿਖਾਣੇ ਪੁੱਤਰ। ओ my God, इधर देखें, इधर देखें जी।
ट्रेंडी बोझा इधर आल्सो ट्रेंडी बोझा लुक टू बोझा
हाँ बोझास मेरे लास्ट में भी बोझा था, यहाँ भी बोझा आ गया। कैसी हो?
ठीक ठाक।
ठीक ठाक। तो मैं आपको जी और चीज़ें दिखाऊं। ये देखें टेबल कितनी खूबसूरत है। मतलब मुख्तलिफ दिखाने का मकसद ये नहीं कि शोशा, मतलब आइडियाज़ आपको आ जाते हैं चीज़ों के, जैसे कि ये है, ये देखें कितना खूबसूरत पफ़ी सा है, बहुत ही खूबसूरत। ये देखें ज़बरदस्त है जी, और बड़ी सुघड़ है जी माशाल्लाह,
ये देखें और इधर भी ट्रेंडी बोझा है।
ट्रेंडी बोझा।
ट्रेंडी बोझा
और ये जी आपकी Sana's Kitchen है।
भाई सना सीखना है।
हाँ जी ये Sana's Kitchen. टाप जाए जी, टाप जाए। ये देखें जी सूरत फातिहा माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत। ये देखें वेरी ब्यूटीफुल, वेरी ब्यूटीफुल। साथ साथ जो देखें जिसको ज़रूर पढ़ें। कैप्चर करने का मकसद ये था कि आप इनको पढ़ें भी, ठीक है। और ये जी इसके बच्चों का फ़ोटो कॉर्नर, ये देखें इसके बच्चों की जी पिक्चर माशाल्लाह कितने गोलू मोलू से हैं। ये देखें ये सारा अपने बाबा पे है और जो छोटा है वो सारा Rida पे है। Rida को मैं कहती होती हूँ इसके छोटे बेटे को छोटी Rida ही है। तो ये देखिए माशाल्लाह जी, ये देखिए कितनी खूबसूरत पिक्चर है, वेरी ब्यूटीफुल। तो बड़ा ही जी खूबसूरत मैं कहती हूँ जी घर सजाया हुआ है। और मैं कहती हूँ अच्छा घर सजा हो तो मैं एक मुकम्मल औरत होने का सबूत है मेरी नज़र में कि वो एक मुकम्मल औरत है जो अपने साथ साथ जिसको ख़ुद भी बनने संवरने का शौक़ हो और घर को भी। तो ये देखिए माशाल्लाह जी वेरी ब्यूटीफुल। और यहाँ जी टेबल लग रही है हमारी पेट पूजा के लिए। ये देखें पिज़्ज़ाज हैं और दही भलेज हैं, फ्रूट चाट है मेरी फेवरेट, और ये भी पिज़्ज़ा स्टफिंग में कुछ है, और ये विंग्स हैं, और ये जी सैंडविच है, और ये जी समोसाज हैं। हाँ समोसाज। तो ये जी हम खाएंगे यहाँ पे। बस अभी थोड़ी देर बाद जी जंग छिड़ने वाली है सन पैंसठ की, वो हम आपको दिखा नहीं सकेंगे, ठीक है।
We are warriors.
बहुत बड़े बड़े शिकारी आए वदे ने अज।
आओ, we are warriors और आपने आपने अभी इस टेबल पे टूट पड़ना है।
मैंने कहा बहुत बड़े बड़े शिकारी अज आए हैं।
आओ।
तो ठीक है जी माशाल्लाह देखें टेबल तो ऐसे जी इसकी टेबल जब भी हम आए इसकी टेबल हमें ऐसे ही नज़र आए। अपने ऐसे दुआ च करिए।
आमीन।
मैं कह रही हूँ हम जब भी आए हमें टेबल ऐसे ही नजर आए Rida की। मैं क्या मैं क्या अपने ऐसे दुआ करेंदे हैं ना, होरां नूं क्यों खावण दईए।
ये देखें जी मेरा फेवरेट सामान।
मैं कुछ नहीं आती। मैं कुछ नहीं आती मैं चुप हाँ।
तू चुप रह।
ये देखें जी फेवरेट सामान भी आया।
ये हाय मेरा जान दिया।
ठहर ठहर।
ये कुछ जान है अल्लाह की कसम।
यहाँ पे देखिए गाइस टेबल सेट हो रहा है।
ये जी टेबल सेट हो रही है यहाँ पे देखें।
गाइस इसने फजूल चीज़ें इतनी रखी हुई है ना इसी वजह से।
मैं कहना खावण वाली कहन डई फजूल शाइयाँ।
नहीं बैठे वेट तो सही। अब इसका क्या काम है?
बहुत कुछ। तो यहाँ पे जी खाने पीने का सारा सामान लग चुका था, बस हमारी एक फ्रेंड थी तो उनका वेट हो रहा था कि वो जैसे ही आए तो हम टूट पड़े। <laughs> हमें लग रहा था कि जैसे तो रोज़े वाला हिसाब हो गया है, तो बल्कि वो कह रही थी Rida कि आप लोग शुरू कर लें, हमने कहा नहीं बुरी बात है, वो बस आने वाली हैं तो वो जैसे ही आ जाएंगी। तो ये जो तशरीफ़ ले आई हैं, ये हमारी फ्रेंड हैं, तो इनका वेट हो रहा था। तो बस अब सब जी जो हैं वो मैं कहती हूँ खाने पे ऐसे हमलावर होंगे कि आसे पासे का पता ही नहीं होना कौन बैठा कौन नहीं, बस सिर सुट्टो तो शुरू हो जाओ। और जी फ्रूट चाट थी वो घर बनी हुई थी, बहुत ही मज़ेदार थी। आ, जो कुछ सामान देखें अब जैसे गैस का इशू हो जाता है और मेहमान हो तो अगर आपने ज़्यादा डिशेस बनानी हो तो कुछ बंदा बाहर से ले लेता है, कुछ घर बना लेता है। तो यहाँ भी ऐसा ही हुआ था जी, कुछ चीज़ें बाहर की थी, कुछ घर बनी हुई थी। बट मेरी जो मोस्ट फेवरेट चीज़ थी वो जी फ्रूट चाट थी, जो कि ज़ारा नवाब ने ख़ुद अपने खूबसूरत हाथों से <laughs> बनाई थी और बहुत ही मज़ेदार थी। ज़ारा तुम्हारी फ्रूट चाट सब चीज़ों से वो नंबर लेगी। सैंडविच थे वो वो, वो बहुत ही मज़ेदार थे। मैं कहती हूँ जब दोस्त आपके इकट्ठे बैठे हों तो चीज़ कोई भी हो तो आपकी गपशप जी उस चीज़ को खूबसूरत और मज़ेदार बना देती है। और इसके बाद जी ये हुई चाय शुरू। तो जो Rida है वो ये इस तरह चाय बनाती है टी बैग वाली और जो ड्राई मिल्क होता है उसके वाली। तो यहाँ पे जी मैं इतना ये मतलब कम ही पीती हूँ, पर जब पीती हूँ अच्छी लगती है, क्योंकि मैं चाय की बहुत शौकीन नहीं हूँ। दोस्तों के घर चली जाऊँ या सुबह अपने घर में नाश्ते में पी लूँ या कभी हो तो शाम में साइमा की तरफ चली जाऊँ वहाँ चाय पी लूँ। वो जैसे एक क्रेज़ होता है लोगों को, वो मुझे नहीं है। बट जो Rida ने ये चाय बनाई थी बहुत ही मज़ेदार थी और मेरे ख़्याल में उसका जो प्यार था, जो उसकी खलूस था और जो उसकी एक मैं कहती हूँ ग्रेट हॉस्पिटैलिटी थी, वो जी उसकी हर चीज़ में नज़र आ रही थी। तो यहाँ जी अब ये चाय टू लेडीज़ मिलके बना रही थी, Rida और ज़ारा। तो बहुत सबने एंजॉय किया हर एक चीज़ को, गपशप थी, हंसी मजाक भी था, शोर शराबा बहुत ज़्यादा था। तो मैंने कहा बस वही दो ही औरतां इकट्ठियाँ हों तो उन्हों का रोला बहुत होंदा, यहाँ तो, तो पाँच छः थी, ज़ारा थी और ज़ारा के जो है मतलब बच्चों की जो फुफ्फो थी वो थी दो, मैं थी, लैला थी, तो एक और जो थी हमारी दोस्त तस्मिया वो थी। तो बस ये सब ने मिल के एंजॉय किया। ये देखें खा पी लिया। अब जो चाय का दौर था वो शुरू हो रहा और मैं मजाक उड़ा रही थी कि Rida जो तुमने चाय बना के दी है ना, इसमें से जब मैंने टी बैग दो निकालने हैं तो मेरा जो चाय का कप है वो हाफ रह जाना है और मैं दोबारा चाय पीऊँगी। और यहाँ ये दिखाती चलूँ, ये मेरे ख़्याल में I think Iran या आ गई थी Rida, तो वहाँ से ये देखिए कितने खूबसूरत ये जो है डेकोरेशन पीस, एक हॉर्स बना हुआ है और दूसरा हिरन या बारह सिंगा था, वो था, बड़े खूबसूरत थे। तो ये जी एस लैला बुखारी ने दोबारा एक टब में चाय <laughs> बनवाई जिसमें इन्होंने जो डुबकियाँ लगानी थी। तो ये जी लैला की चाय बन के आई, क्योंकि उनको चाय की कमी थी वो शिद्दत से हुई, क्योंकि वो ना छोटे कप से तो वो जब हमने टी बैग निकाले तो कप हमारे आधे आधे रह गए, तो वो तो दो दो घूंट की जी चाय हो गई। तो उसके बाद जी फिर मैंने कहा मुझे भी एक कप चाय का चाहिए, मैं मैंने भी गिला किया कि मेरी भी चाय आधी थी। तो जी एस लैला बुखारी की खूबसूरत रिंग्स आप देखें और ये देखें जी कि मेरी चाय बन के आई। हमने भी पहले गिला किया कि हमें पहले आधा आधा कप <laughs> मिला है, वो तो वही हिसाब हो गया ना, किसी ब्याह ते जाओ ते सन ते बोतलां ही नहीं मिलियाँ, तुसी बोतलां ते आप ही सारे पी गए। तो यहाँ भी बस यही सिस्टम हुआ। खैर ये एक मजाक की बात थी। और यहाँ जी मैं आपको एक सुघड़ापा और एक हुनरमंदी दिखाऊं, जैसे कि मैंने कहा कि मैं बहुत इम्प्रेस हुई Rida की सोच से, Rida के काम से। ये जो आपको पेंटिंग्स नज़र आ रही हैं ये Rida की सिल्क की शर्ट थी। तो सिल्क की शर्ट में जी ये पिक्चर लगी हुई थी, इसने बड़ी मेहनत से और बड़ी मैं कहती हूँ हुनरमंदी से जी कटियाँ तस्वीरां नूं, तो इनको फिर ये फ्रेम करवाया और ये खूबसूरत सी जी पेंटिंग हमें लगी। हम बिल्कुल भी कोई ना जज कर सके। तो ये बहुत ही हंसी कहती मैं आपको एक स्टोरी सुनाती हूँ। तो मैंने कहा नहीं, इनकी जो कीमत है ना वो तुमने बढ़ा दी है, तुम्हारी जो सोच थी, तुम्हारी एक जो काम की अपनी लगन है। और मैं कहती हूँ तुमने बड़ा ही अच्छा एक वो मतलब कि एक चीज़ पेंटिंग को पूरा तुमने एक वो स्टोरी में यहाँ पे तुमने वो लगा के इसको तो यहाँ पे वॉल पे हैंग किया है। तो बहुत जी माशाल्लाह मैं इम्प्रेस हुई कि इस एज में, वरना देखने में यही लगता था कि इसको शायद कपड़ों का शौक़ है या ज्वेलरी का शौक़ है, पर जब इसके घर में एक एक कोने को हमने देखा तो वो इसकी जो सोच की खूबसूरती थी वो जी हमें नज़र आई, जो कि इसके फेस पे भी थी। तो बहुत ही प्यारा माशाल्लाह जी छोटा सा इसका महल है। ये क्लॉक इसका बहुत प्यारा था। मैंने कहा ना हर एक चीज़ बहुत खूबसूरत थी, ये नहीं थी कि बेढंगी चीज़ें पड़ी हुई हैं, खाली बस पैसा है तो पैसा लगा के चीज़ें रख दी हुई हैं, नहीं, वो बिल्कुल एक मैं कहती हूँ सही मेंटेन जो होते हैं आपके, वो इस चीज़ के साथ ये चीज़ जानी है, फर्नीचर है तो ये चीज़ होनी चाहिए, अगर फ्लोर है तो कर्टन इस तरह के होना चाहिए, मतलब वो बिल्कुल एक सही स्मूथ सी वो लग रहा था इसका जो जो एटमॉस्फेयर था जी इसके ड्राइंग रूम का, बहुत ही खूबसूरत था। तो मैं मैंने कहा ना कि बहुत इम्प्रेस हुई कि सिर्फ देखने में यही लगता था कि जूते कपड़े का शायद शौक़ है, बट जब घर इसके आए तो हर चीज़ का जी शौक़ हमें नज़र आया। और मैंने बहुत तारीफ़ की Rida की कि अल्लाह पाक तुम्हें ऐसे ही रखे, खुश रखे, आबाद रखे अपने घर में और ऐसे ही अपने घर को संवारती रहो। मैं कहती हूँ घर जो है एक औरत से मुकम्मल होता है, औरत घर में घर को संभालने वाली हो, एक एक कोने और दीवार के एक एक हिस्से को जो अपनी सोच के साथ खूबसूरत बना देती है। और जैसे कि मैंने कहा इसका जहेज़ था, और वो कहती जहेज़ भी मैंने अपनी पसंद का ख़रीदा था, अपनी सोच के साथ ख़रीदा था, सारी चीज़ें मैंने ख़ुद बनवाई थी। तो ये भी एक शौक़ होता है जी, शुरू से ही घर बनाने का जिस औरत को शौक़ हो तो मैं कहती हूँ जी वो घर को भी जन्नत बना देती है और बच्चे जो थे माशाल्लाह वो भी इसके बहुत अच्छे थे। तो एक पुरसकून लाइफ इंसान गुजारा हो तो वो आपकी एक एक चीज़ में से जी वो सुकून भी नज़र आता है, जो कि हमने फ़ील किया कि हमारी दोस्त माशाल्लाह बहुत खुश है, हैप्पी है। और ये सब कुछ ही हस्बैंड के सर पे भी होता है, खाली औरत नहीं होती। इसमें जो हस्बैंड का किरदार है वो भी उतना ही होता है जितना औरत का होता है। देखिए पैसा मर्द ने देना होता है, मर्द ने लगाना होता है, बट वो जो सोच है उस घर को बनाने वाली वो औरत की होती है। उसको भी ये एक आज़ादी होती है, एक अपॉर्चुनिटी मिल जाती है कि जी घर को मैंने बनाना है तो मर्द की मदद से, मर्द की हेल्प से ही मैंने बनाना है। तो यहाँ जी बस हम Rida से सब इजाज़त ले रहे थे। तो जो लैला है उसने मुझे और जो ज़ारा के बच्चों की फुप्पो हैं तो उनको ड्रॉप करना था, क्योंकि हमारा सेम रोड था, घर भी पास पास थे। ज़ारा ने बाद में आना था, कुछ ज़रा उसने Rida की हेल्प करनी थी किचन वगैरह समेटने में, तो हमने जल्दी वापस निकलना था। तो बहुत मज़ा आया Rida, बहुत अच्छा लगा तुम्हारे घर आके और तुम्हारे घर की जो एक एक खूबसूरती है उससे मुझे बहुत ही, मैंने उस चीज़ को एंजॉय किया और अप्रिशिएट भी किया कि शायद हमें ये चीज़ें नहीं हैं इतनी जितनी मतलब Rida में मैंने देखी हैं कि बहुत ही खूबसूरत घर था इसका। अल्लाह ताला बुरी नज़र से बचाए, अल्लाह ताला जी हर बेटी को ऐसे ही खुश व खुर्रम अपनी ज़िंदगी में रखे और हस्बैंड के साथ ही एक अच्छी लाइफ गुजरे, ताकि माँ बाप को भी सुकून रहे ज़िंदगी में कि हमारे जो बच्चे हैं वो अगले घरों में जाके खुश हैं। और ये सारी तरबियत होती है, घर की सीख होती है, कुछ अपने घर के शौक़ भी होते हैं। और कहते हैं ना कि कुछ शौक़ शादी के बाद पूरे होते हैं। माँ बाप के घर में तो कभी कभी सिर्फ ईदों पे सूट मिलता है, तो कई ਕੁੜੀਆਂ ਤੇ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਸ਼ੌਕ 'ਚ शादी इसलिए करा लेती हैं कि ਚਲੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੱਭਣਗੀਆਂ, <laughs> ਜੁੱਤੀਆਂ ਲੱਭਣਗੀਆਂ, ਕੱਪੜੇ ਲੱਭਣਗੇ, मेकअप मिलेगा, हैं, एक अदद हस्बैंड भी मिल जाएगा जिससे फरमाइशें करेंगे, जो ख्वाहिशें आपकी पूरी करेगा। जो जैसे माँ बाप के घर में लाड प्यार होता था, आपकी बातें पूरी होती थी, तो इस तरह एक और इंसान आपकी ज़िंदगी में शामिल हो जाता है जो जी आपकी ज़रूरतें, आपकी खुशियाँ, आपकी ख्वाहिशों को पूरा करता है। तो यहाँ जी Rida से हमने इजाज़त ली, तो बस अब हम जी गाड़ी में बैठ जाएंगे, फिर हम घर जाएंगे, गाड़ी वापस आएगी। और लैला का भी बहुत शुक्रिया जी पिक एंड ड्रॉप करने का। तो इस लिहाज से जी मेरी दोस्तें बहुत अच्छी हैं, इस चीज़ का बहुत ख्याल करती हैं। तो अल्लाह ताला जी सबको खुश व खुर्रम अपनी अपनी लाइफ में रखे। तो यहाँ जी उसका जो ड्राइवर था वो हम थ्री लेडीज़ को <laughs> तीन औरतें तीन कहानियों को जी अपने अपने घर छोड़ने जा रहा था। सबका बहुत शुक्रिया, बहुत इंजॉय किया, बहुत मज़ा आया। और बल्कि जो मेरी एक इंस्टाग्राम पे वीडियो गई है मिलियंस में, वो Rida के घर के, और Rida को मैं कह रही Rida ये मेरी पहली वीडियो है जिसने वन मिलियन क्रॉस किया, टू मिलियन क्रॉस कर लिया, और उसमें तुम्हारे <laughs> बाबरकत हाथ आए हुए हैं, खूबसूरत हाथ चाय बनाते हुए। तो ये तो खैर जी एक याद बन गई कि इसके हम घर आए तो इस तरह हुआ। तो वरना कहीं भी जाएं तो मैं चप चपकी जो चाय के कप की बनाते हुए चाय है जी वो मैं ज़रूर कैप्चर करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है उसका रील बनाना। कोई भी अच्छी सी वर्डिंग मुझे मिल जाए तो उसके ऊपर मैं वो लगा देती हूँ, जो किसी ना किसी से रिलेट ज़रूर कर रही होती है, किसी ना किसी की ज़िंदगी में वो लाइन ज़रूर बहुत अहमियत रखती हैं, या वो कुछ हुआ होता है इंसान की ज़िंदगी में कि वो आपको ख़ुद भी फ़ील हो कि हाँ ये हकीकत के करीब लफ्ज़ हैं और हकीकत के करीब तर लाइनें हैं। तो बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया, बहुत एंजॉय किया। बस जब घर जाएंगे फिर वही जाके कपड़े चेंज करके तो घर दे काम शम किचन की जी समेटा समेटी करेंगे और कुछ काम होंगे वो देखेंगे। तो ये जी सवारियाँ हमारी यहाँ पे उतरी।